इश्क में रिस्क होता है, यह दस्तूर है और दरोगा जी तो एक्स्ट्रा मेरिटल मोहबबत कर बैठे मामला रामगड का है और दरोगा जी धनबाद के हैं, नाम सत्यंद्र पाल है वो रविवार देर रात पतरातू के जैनगर पहुँचे थे, गल्फ्रेंड से मिलने के साथ रंग्रलियां मना रहे थे, धरा भी किसने, महिला के देवर ने, उसने भाभी और दरोगा की करतूद भाई को फोन करके बता दी, इस बीच हो हल्ला हो गया कि नीचे आये, बातरूम गए, प्रसाब किये, फिर किचन में गया है, फाणी किने के लिए, किचन के सामने, मेरा भाई भाभी का रूम है, वहां से आवाज आया, लड़का का आवाज, और मेरा भाइडिवटी गया था, रे डिवटी, हम गये, हम देखे कोहाों बस्क्रें दरोगा जी बांडरी वाल से हाई जंप मार पाते उससे पहले ही दबोच लिए गए फिर क्या था रविवार देर रात शुरू हुआ फिल्मी टाइब ड्रामा सौंबार को पूरे दिन जारी रहा गौर तलब है कि रविवार देर रात धनबाद में पदस्थापी दरोगा सत्यैंद्रपाल पतरातु के जैनगर पहुँचे कार को प्रेमिका के घर से कुछ दूरी पर खड़ा किया खुद बाउंडरी भांद कर पहले घर में दाखिल हो गए और फिर सीधा प्रेमिका के कमरे में दोनों मिले और फिर प्रेमा लाप में डूब गए रात को महिला का देवर शायद वास्रूम जाने के लिए जगा था उसने अचानक महिला के कमरे से बादचीत की आवाज सुनी अंदर जहांक कर देखा तो उसकी भावी और दरोगा आपत्ती जनक अवस्था में मिले उसने सोर मचाया दरोगा जी ने भागने की कोशिस तो की लेकिन सोर सुनकर जुटी भीड ने उन्हें दबोच लिया इस्थानिया लोगों ने प्रेमी जोडे को पतरातु पुलीस के हवाले कर दिया पुलीस की पूछताच में दोनों ने स्विकार किया कि उनके बीच लंबे समय से प्रेम संबंध है महिला एर होस्टेस रह चुकी है महिला का कहना है कि वो अपने पती के साथ खुश नहीं थी महिला अपने पती से अलग होकर अपनी मर्जी की जिन्दगी जीना चाहती है इस पूरे मामले को लेकर पतरातु SDPO विरेंदर चौधरी ने बताया कि सत्येंदर पाल धनबाद में सब इंस्पेक्टर के रूप में पदस्थापित है मामला प्रेम प्रसंग का है दोनों बालिग है माहिला ने दरोगा के खिलाब कोई बयान नहीं दिया इसलिए कारवाई नहीं की विवेकानंद विद्यामंदर स्कूल एक CVSC-affiliated English Medium Code School है हम सिक्षा के साथ संसकार देते हैं